हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ठंड बहुत ज़्यादा, ठंड के ठंड का टाइम है और ठंड के टाइम में ना सत्तू के पराठे या लिट्टी वगैरह बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज मैं ब्रेकफास्ट में बना रही हूँ सत्तू के पराठे। उसके लिए कुछ तैयारियाँ करनी है, वो कर लेती हूँ। तो पहले हमने प्याज को बारीक बारीक कट कर लिया है। यहाँ पे चॉपर नहीं है, चॉपर एक मंगाई थी लेकिन वो अच्छा नहीं निकला, उसे मुझे रिटर्न करना है। तो अभी इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, चॉपर में ना एक साथ सब कुछ हम डाल देते हैं तो अच्छे से बारीक चॉप हो जाता है। तो अभी मैं चाकू से ही कट कर लेती हूँ। तो प्याज को कट कर लिया है, हरी मिर्च और इसमें डालेंगे ढेर सारा लहसुन। तो लहसुन का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आता है। जैसे लिट्टी का मसाला हम तैयार करते हैं वैसे ही इसका भी तैयार करते हैं, सेम प्रोसेस है। बस यही है कि हम इसे अंगीठी पे या पे मेकर में लिट्टी नहीं बनाएंगे, इसे तवे पे हम पराठे बनाएंगे। तो पराठा बहुत ही अच्छा भी लगता है और सर्दी के दिनों में ये सब चीज़ें बहुत ही अच्छी लगती है। तो देखिए यहाँ पे है, मैंने बारीक बारीक लहसुन को कट कर लिया और यहाँ पे थोड़ा सा लहसुन हमने ज़्यादा मात्रा में ले लिया है क्योंकि सबको पसंद है। और फ्रेश हमने धनिया को भी कट कर लिया है, तो इसे भी कट कर ले। अगर आपके पास पत्ते वाला लहसुन है ना, उसे भी आप कट कर करके डाल सकते हो, वो भी इसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और नींबू का रस ज़रूर ले लें, एक नींबू का रस मैं ले लूँगी। ये आधा ही हमने लिया है क्योंकि ये नींबू बड़ा है और इसमें रस भी बहुत ज़्यादा है। और थोड़ा सा हमने बारीक वाले ग्रेटर से अदरक को ग्रेट कर लिया है। तो इन सब चीज़ों को डालकर अगर मसाला हम तैयार करते हैं तो हमारा सत्तू वाला मसाला बहुत ही टेस्टी लगता है। और आप चाहे तो सर्दी का दिन है तो मसाले को तैयार करके आप ना सत्तू बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं। तो ये चने का सत्तू है, तो पैकेट वाला ही यहाँ मिला तो उसी से मैं बना रही हूँ। टेस्ट अच्छा आया था। तो सारी चीज़ों को हम डाल देंगे इस तरह से, जितने भी जितने भी चीज़ें हमने कट करके रखी है सारी चीज़ों को हम डाल देंगे। और खूब सारा धनिया पत्ती भी डाल देंगे, नींबू का रस डाल देंगे और इसमें कलौंजी डाल देंगे, अजवाइन और कलौंजी इसमें डाल देंगे, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे। और देखिए ये आम का अचार वाला तेल मैं इसमें डाल रही हूँ। आप चाहे तो सरसों तेल डालिए, लेकिन ये अचार का मसाला जो तेल है ना, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसमें। तो हमारे पास ये तेल बहुत ज़्यादा था अचार में, तो उसी को मैंने डाला है। अगर आपके पास अचार वाला मसाला नहीं है तो सरसों तेल ही यूज इसमें करें, इसी से टेस्ट आता है। फिर अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना, अच्छे से मिला लेना है, तेल और मसाले को अच्छे से मिला लेना है। तो देखिए इसे हमने मिला लिया और अब हम बनाएंगे गर्मा गर्म पराठे। तो देखिए सत्तू हमारा तैयार हो गया। आप इस तरह से सत्तू को ना बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं सर्दियों के दिनों में। और एक दूसरे साइड में मैं बना रही हूँ पालक और बैगन। तो इसमें पालक बैगन का बहुत ही अच्छा लगता है। सर्दी के दिन में पालक वगैरह तो बहुत मिलता है, तो जैसे भी पसंद है आप बना सकते हैं। या इसके साथ ना आप आलू चने का सब्जी बना ले, बैगन का भरता बना ले। तो हमने आटा लगाकर पहले ही रख दिया था।
तो चलिए पराठे भी बना लेते हैं और यहाँ पे पेपर में लगा के रख देती हूँ क्योंकि गरम गरम अगर पराठे बना के रखते हैं तो नीचे से ना ये भाप से भीगने लगता है। तो चलिए फिर सौगी हो जाता है ये। तो पेपर लगा कर मैंने रख दिया और अब हम पराठे बना लेंगे। और देखिए अभी धूप निकली है, हल्की फुल्की धूप निकली है, लेकिन इतनी ठंड है और बहुत ही तेज़ हवा भी चल रही है। और सर्दी के दिनों में ना ये सब चीज़ें, आलू पराठे हो गए हैं, सत्तू के पराठे हो गए हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इसे हम गर्मा गर्म पहले बना लेंगे क्योंकि लंच पैक करना है मुझे तो मैं लंच दे दूँगी जल्दी से बनाकर। और ये सब चीज़ें ठंडी भी हो जाती है ना, फिर भी खाने में अच्छा लगता है। तो देखिए अगर आपका ये पराठा फटने लगे ना तो सत्तू और आटा दोनों ही सॉफ्ट होना चाहिए। तो थोड़ा सा सत्तू में हल्का सा पानी का छींटा मार के और सत्तू को सॉफ्ट कर ले, इससे पराठे आपके बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और पराठा बहुत ही बढ़िया और फुला फुला सा बनेगा। तो देखिए मैं इसे सरसों के तेल में बना रही हूँ क्योंकि ये सत्तू वाले पराठे ना सरसों के तेल में अच्छे लगते हैं या फिर इसे घी में बनाएँ, दोनों का टेस्ट अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ सरसों के तेल में बना रही हूँ। तो जल्दी से मैं सारे पराठे बना लूँगी और वीडियो थोड़ा एक दो दिन लेट भी जा रहा है क्योंकि उतना ज़्यादा वीडियो शूट नहीं हो पा रहा है। ठंड के कारण कुछ भी बनाने का मन नहीं होता हो रहा है और अगर बन भी रहा है ना तो जल्दी जल्दी वाला हो रहा है। और मेरा ट्राईपोड का आ गया है जो पार्ट टूट गया था मोबाइल फिक्स करने वाला, तो वो आज आ गया। मैं वो उसका रिव्यू भी आप लोग साथ करूँगी, उसका भी वीडियो मैं आप लोग साथ शेयर करूँगी। अभी हमने खोला नहीं है उसको, तो मैं उसे आप लोग के साथ शेयर भी करूँगी। तो देखिए दोपहर का टाइम हो गया है और दोपहर में मैं बना रही हूँ हल्का फुल्का सा जल्दी से बनने वाला लंच। तो आदि को खाना था बिरयानी, तो मैं वन पॉट बना रही हूँ और कढ़ाई में बनाऊँगी बिरयानी। और देखिए किस तरह से मैं बना रही हूँ। तो सरसों का तेल हमने डालना है, आप चाहे तो जो भी तेल खाते हो उसको डाल लें, थोड़ा सा घी भी डाल लें। और यहाँ पे मैं खड़े मसाले निकाल रही हूँ और देखिएगा मैं किस तरह से बना रही हूँ, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। बहुत ही टेस्टी ये बना था और बहुत कम समय में और यम्मी बना था, टेस्ट बहुत ही अच्छा आ रहा था। तो देखिए हमने पनीर को थोड़ा सा फ्राई करके निकाल लिया और इसमें हम सब्जियाँ ढेर सारी डालेंगे, आप अपने पसंद की सब्जियाँ डाल सकते हैं। और वन पॉट है तो सिंपल है और टेस्टी भी है। तो पनीर हमने निकाल लिया। अब गोभी को भूनकर तलकर निकाल लूँगी। तो गोभी को भी अच्छे से इसे गोल्डन होने तक इसे भून लेना है और इसे भूनकर निकाल लेना है। आप गाजर, बीन्स जो भी आपको पसंद है, मटर डाल सकते हैं। और देखिए ये बिरयानी मसाला है, मैं इसको डालकर बनाऊँगी। तो इस बहुत ही जल्दी बना था और टेस्ट बहुत ही अच्छा आया था। तो गोभी को भी हमने फ्राई करके निकाल लिया। और देखिए इतनी सारी सब्जियाँ, मटर भी है, प्याज वगैरह हमने कट कर लिया है, पनीर और गोभी को हमने फ्राई कर लिया।
और मटर को साथ में भुनेंगे। तो यहाँ हमने डाला एक चम्मच जीरा डाल दिया और जो खड़े मसाले हमने निकाल के रखा था, दालचीनी है, लौंग है, इलायची है और छोटी वाली भी इलायची है, बड़ी वाली इलायची दोनों है। और यहाँ पे हमने तेज़पत्ता और एक मीडियम साइज़ का है उसको हमने डाल डाल दिया है और दोनों को हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज को गोल्डन होने तक हम भून लेंगे अच्छे से और फिर इसमें हम डाल देंगे जो हमने मटर अभी तक नहीं भुना था तो मटर इसके साथ ही डालकर हम भून लेंगे। और हम, हमने एक कप चावल भी भिगो कर रख दिया है। तो सिंपल तरीके से बना रही हूँ फ्रेंड्स, ज़रूर देखिएगा, बहुत ही जल्दी और यम्मी बनेगा। बच्चे अगर खाना चाहे तो आप जल्दी से बनाकर उन्हें खिला सकते हैं। और हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा और लहसुन को हमने चॉप कर लिया है, चॉपर में चॉप कर लिया है इसे इमाम दस्ते में, तो उसको हमने डाल दिया और इसे भी भून लेंगे अच्छे से। प्याज और मटर के साथ अच्छे से भून लेंगे लहसुन प्याज को। तो देखिए हमारा लहसुन प्याज भी अच्छे से भून चुका है। तो इसमें हम कुछ मसाले भी ऐड करेंगे, जैसे हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालकर भून लेंगे। और एक टमाटर को हमने ग्रेट करके रखा था उसको भी हमने डाल दिया, भून लेंगे। और इसी साथ नमक भी हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे। तो इस तरह से जल्दी से बिरयानी और टेस्ट बिल्कुल बिरयानी वाली आ रही थी। आप यहाँ चाहे तो चार चम्मच दही फेंट कर डाल दे। दही मेरे पास नहीं था तो बगैर दही के बनाई थी, लेकिन बहुत ही यम्मी बना था। तो इसे अच्छे से हमें भून लेना है टमाटर को अच्छे से, जब तक कि इसका तेल अलग ना हो जाए। इसी में हम बिरयानी मसाला भी ऐड कर देंगे। तो दो चम्मच के करीब में बिरयानी मसाला हमने डाल दिया और दो चम्मच के करीब में इसमें पानी भी डाल दूँगी और ताकि मसाले जले नहीं और अच्छे से भुन जाए। और इसे अच्छे से एक से दो मिनट हम भून लेंगे। अच्छे से मसाले को भून लेना है। दो चम्मच पानी हम डाल देते हैं, ज़्यादा नहीं डालना है, दो चम्मच डालना है बस। मसाले अच्छे से भून जाए और इसके साथ हमारा मटर भी अच्छे से भुन गया है। और इसे भून जाने के बाद फिर हम इसमें चावल डालेंगे। तो ये ना बहुत ही टेस्टी और यम्मी और कढ़ाई में फ़र्स्ट टाइम मैं बनाई हूँ और बहुत ही खिला खिला बना हुआ था। इस तरह से आप लोग फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए मसाले को हमने अच्छे से भून लिया है, तेल हल्का फुल्का रिलीज होने लगा है। तो अब इसके साथ हम चावल डाल देंगे। पहले मसा गोभी जो भी हमने फ्राई करके रखा था गो सब्जी वो डाल देंगे। उसके बाद इसी के साथ चावल भी ऐड कर देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे हम। चावल को हमने धो के रखा था तो ज़्यादा हमें चावल को हमने भुना वगैरह कुछ नहीं किया है। और देखिए कितना बढ़िया ये हमारा बन के रेडी होगा। और एक कप हमने चावल लिया है तो दो कप से थोड़ा सा कम पानी डालेंगे, दो कप पूरा नहीं डालेंगे, दो कप से थोड़ा सा कम ही हम डालेंगे पानी। और इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे ढककर हम एक उबाल आने देंगे। और एक चम्मच हमने घी भी डाल दिया था, क्योंकि पहले हमने घी नहीं डाला था, तो एक चम्मच हमने घी भी डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पे पुदीना और धनिया पत्ती साथ साथ ऐड कर दें। तो हमने ये सब चीज़ें बिल्कुल भी नहीं डाली थी, सिंपल तरीके से बनाया था।
और एक बॉयल आने के बाद इसे हम फ्लेम को बिल्कुल दस मिनट के लिए मीडियम कर देंगे, मीडियम टू स्लो। और देखिए हमारा ये बिरयानी बनके रेडी है, खिला खिला बना है और बहुत ही टेस्टी और यम्मी बना था फ्रेंड्स। तो आप लोग इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो कढ़ाई में कैसा रहा हमारा बिरयानी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और देखिए गर्मा गर्म हमने सर्व कर दिया। तो चलिए अब खाना खा लेते हैं। और ये देखिए हमारा ट्राईपॉड का जो टूट गया था मोबाइल लगाने वाले, ये आ गया है। यहाँ पे आवाज़ को मैं म्यूट कर दी थी क्योंकि बहुत तेज़ आवाज़ आ रही थी, सब लोग बातें कर रहे थे, फ़ोन कॉल्स आ रहे थे, तो बहुत तेज़ आवाज़ आ रही थी। और देखिए सीरो भी कैसे देख रहा है। तो देखिए यहाँ पे मैं ओपन कर रही हूँ। ये दो का आया है, दो का सेट था, दो आया है। यही टूट गया था, इसका जो स्प्रिंग है ना वो निकल गया था। तो देखिए आ गया। चलिए फिक्स करके मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो दो है तो अच्छा है। तो इसको मैं पहले निकाल दूँगी। इसके बिना ना वीडियो बनाने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था। <clears throat> देखिए किस तरह से इसका स्प्रिंग निकल गया था, ये यही चीज़ ख़राब हो गया था। लेकिन इस क्वालिटी में और इसके क्वालिटी में अंतर है, जो साथ वाला था ना वो ज़्यादा बेटर था। तो देखिए इसको हम लगा देंगे यहाँ पे, ये हमारा फिक्स हो गया। आज ही आया है ये, थोड़ा टाइम लगा। और देखिए यहाँ पे हम मोबाइल लगाकर फिर हमारा वीडियो बनना शुरू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये भी हमारा आ गया। और यहाँ पे थोड़ा सा लेट आ रहा है, कोई भी ऑर्डर जो भी मैं कर रही हूँ ना थोड़ा लेट आ रहा है। और देखिए एक को मैं रख दूँगी इसको, इसको मैं रख दूँगी दूसरे वाले को, फिर काम आ जाएगा। अगर कभी ख़राब वराब हुआ तो ये काम आ जाएगा, क्योंकि यही इसका ख़राब होता है अक्सर, यही पार्ट इसका ख़राब हो जाता है। तो फ्रेंड्स यही था मेरा आज का वीडियो। पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लग रही है। और चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye, take care.